हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर टू एक चर वाले रैखिक समीकरण के प्रश्नावली 2.2 का फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन सोल्व करेंगे। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि मैं कोई भी नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है? दो संख्याओं का अनुपात पाँच रेशो तीन है, यदि उनमें अंतर अट्ठारह है तो संख्याएँ ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन में दिया गया है कि दो संख्याएँ हैं, उनका अनुपात क्या है, पाँच रेशो तीन है। अब देखिए यहाँ संख्याओं में अनुपात क्या है, पाँच रेशो तीन दिया गया है। तो जब भी संख्याओं में अनुपात दिया गया हो तो हम उनको ऐसे मानेंगे कि एक संख्या पाँच एक्स है और दूसरी क्या है, तीन एक्स है। तो मैंने माना संख्याएँ पाँच एक्स और तीन एक्स हैं, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आपके पास जो है रेशो अगर दिया रहता दो संख्याओं का छः रेशो सात दिया होता तो आप क्या मानते कि एक संख्या छः एक्स है और दूसरी क्या है, सात एक्स है। तो अब यहाँ तो पाँच रेशो तीन था तो मैंने माना संख्याएँ क्या है, पाँच एक्स और तीन एक्स है। अब प्रश्न अनुसार, प्रश्न के अनुसार क्या दे रखा है कि उनमें अंतर जो है कितना दिया गया है, अट्ठारह है। अंतर मतलब घटाना, तो हम क्या करेंगे, पाँच एक्स माइनस तीन एक्स, अंतर कहा है उन्होंने तो इसलिए हमने घटा दिया। क्या दे रखा है, बराबर अट्ठारह दे रखा है। अब देखिए पाँच एक्स है और ये कितना है, तीन एक्स है, तो पाँच एक्स में से तीन एक्स गए, पाँच में से तीन गए कितना, दो, तो दो एक्स फिर बराबर अट्ठारह। अब किसका मान निकालना है हमने, एक्स का, तो एक्स को हम यहीं रहने देंगे और दो को बराबर के दूसरी तरफ ले जाएँगे, तो एक्स को यहीं रहने देते हैं, ठीक है, और दो गुणा में है तो बराबर के दूसरी तरफ जाके क्या कर देंगे हम उसको बटे में लिख देंगे। तो अब इनको काट लीजिए, दो नी में अट्ठारह, तो x का मान क्या आ गया, नौ। अब हमें संख्याएँ बतानी है। अब संख्याएँ क्या है, पाँच एक्स है। अब हम इसमें क्या रखेंगे, x का मान रख लेंगे। अब देखिए पाँच जो है x के साथ क्या है, गुणा में है, तो पाँच और गुणा x का मान क्या आया, नौ, तो पाँच नी में पैंतालीस, तो एक संख्या क्या हो गई पैंतालीस, और दूसरी संख्या देखिए तीन एक्स है, इसमें भी x का मान रख लेंगे, तीन गुणा में है तो तीन गुणा नौ, तीन में सत्ताईस, तो वो दो संख्याएँ कौन सी हो गई, एक पैंतालीस हो गई और एक क्या हो गई, सत्ताईस हो गई। तो अतः संख्याएँ पैंतालीस और सत्ताईस है। ये था क्वेश्चन फिफ्थ। अब क्वेश्चन सिक्स्थ करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, तीन लगातार पूर्णांकों का योग इक्यावन है, पूर्णांक ज्ञात कीजिए। तो तीन जो है कोई लगातार पूर्णांक है, उनका योग मतलब उनको जोड़ने पर जो है इक्यावन आना है। तो अब हमें बताना है कि वो तीन पूर्णांक जो है कौन से होंगे।
तो देखिए इसे कैसे करेंगे कि माना तीन लगातार पूर्णांक जो हैं x, x plus one और x plus two हैं। अब देखिए ये मैंने कैसे माने। अब जैसे देखिए कि जैसे चार, पाँच और छः हैं, ठीक है, ये तीन लगातार पूर्णांक हैं। ऐसे ही दस, ग्यारह और बारह, ये भी क्या है, तीन लगातार पूर्णांक हैं। अब देखिए मैं x में चार का मान रखती हूँ, ठीक है, चार, फिर चार जमा एक क्या आ रहा है, पाँच। ऐसे ही x में चार का मान दोबारा रखा, चार जमा दो क्या आ रहा है, छः। तो इसलिए मैंने जो है कैसे मान लिए तीन लगातार पूर्णांक, एक x मान लिया क्योंकि पता तो है नहीं ना कौन से होंगे वो, तो मैंने मान लिया एक x होगा, एक x plus one होगा और एक x plus two होगा। ऐसे ही आप दस, ग्यारह, बारह को भी रख के देख लीजिए। X की जगह दस रखा मैंने, ठीक है, दस, फिर दस में एक जोड़ेंगे क्या मिल रहा है, ग्यारह, फिर दस में क्या जोड़ेंगे, दो जोड़ेंगे तो क्या मिल रहा है, बारह। तो वो तीन लगातार पूर्णांक कौन से हो गए, मैंने मान लिए x, x plus one और x plus two. अब देखिए प्रश्न अनुसार, प्रश्न के अनुसार, प्रश्न में क्या दिया गया है कि इन तीन लगातार पूर्णांकों का योग क्या है, इक्यावन, मतलब इन तीनों को जोड़ने पर जो है इक्यावन मिल रहा है। पहला पूर्णांक क्या है, x, दूसरा क्या है, x plus one और तीसरा क्या है, x plus two. इनको जोड़ने पर जो है क्या मिल रहा है, इक्यावन। अब इसे हम सोल्व कर लेंगे। हम क्या करेंगे, इसमें x का मान निकालेंगे। तो पहले x x वालों को जोड़ लेते हैं। देखिए एक x, ये दूसरा x और ये तीसरा x, तो कितने हो गए, एक दो तीन, तीन x, ठीक है। फिर अब बिना x वालों को जोड़िए, ये एक, एक है और ये क्या है, दो, दो और एक तीन और जमा का निशान और बराबर इक्यावन। अब देखिए x का मान निकालना है तो तीन एक्स को यहीं रहने देंगे और प्लस के तीन को बराबर के दूसरी तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस तीन। तो तीन एक्स बराबर इक्यावन में से तीन गए कितना होगा, ग्यारह में से तीन गए आठ और ऊपर से चार, अड़तालीस आया। फिर देखिए x का मान निकालना है तो x को यहीं रहने देंगे, तीन को बराबर के दूसरी तरफ ले जाएंगे। अब यहाँ पे क्या है, ये गुणा में है तो बराबर की दूसरी तरफ हम इसे कहाँ लिख लेंगे, बटे में, अड़तालीस बटे तीन। अब इसे काट लीजिए, अड़तालीस को तीन से भाग दीजिए, कितने पे जाएगा, तीन एकम तीन, चार में से तीन गया एक, तीन छिके अठारह। तो x का मान क्या आ गया, सोलह। तो अतः तीन लगातार पूर्णांक, अब जो ये पूर्णांक हमने माने थे तीन, इनमें हम x का मान रख लेंगे। पहला पूर्णांक x था तो x का मान रखेंगे क्या, सोलह। फिर दूसरा क्या है, x जमा एक, इसमें सोलह का मान रखेंगे, सोलह जमा एक क्या हो जाएगा, सत्रह। फिर तीसरा क्या है, x जमा दो, उसमें भी x का मान रखेंगे सोलह, सोलह में दो जोड़ेंगे कितना हो गया, अठारह। तो अतः तीन लगातार पूर्णांक कौन से हैं, सोलह, सत्रह और अठारह। तो आज हमने फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन सॉल्व करा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.